SR hospital and research centre Chikhli में मोतियाबिंद का न्यूनतम दर पर ऑपरेशन कराने बड़ी संख्या में नेत्र पीड़ित मरीजों के पहुँचने का सिलसिला लगातार जारी है। यहाँ किफायती दरों पर अन्य अस्पतालों की अपेक्षा मरीजों के मोतियाबिंद का ऑपरेशन नेत्र विशेषज्ञों द्वारा किया जा रहा है।
मोतियाबिंद सहित नेत्र के अन्य रोगों से पीड़ित मरीजों के ऑपरेशन और इलाज को लेकर SR hospital and research centre Chikhli में व्यापक रूप से व्यवस्थाएँ उपलब्ध कराई गई हैं। अस्पताल में न्यूनतम दर पर मरीजों की आँखों की जाँच उपरांत मोतियाबिंद पाए जाने पर ऑपरेशन विशेषज्ञ डॉक्टरों द्वारा किया जा रहा है। अन्य अस्पतालों की अपेक्षा कम शुल्क होने की वजह से नेत्र रोग से पीड़ित मरीज काफ़ी संख्या में अस्पताल पहुँच रहे हैं। यहाँ अत्याधुनिक मेडिकल संसाधनों की मदद से मरीजों के मोतियाबिंद का ऑपरेशन किया जा रहा है। अस्पताल के नेत्र रोग विशेषज्ञ डॉक्टर भाटिया ने मोतियाबिंद होने के कारणों और बचाव को लेकर जानकारी दी।
मैं doctor Jasmeet Singh Bhatia SR hospital में नेत्र रोग विशेषज्ञ सेवाएँ दे रहा हूँ। मैं यहाँ पर लास्ट पाँच छः साल से ही लगातार अपनी सेवाएँ दे रहे हैं, जहाँ ऑपरेशन और पेशेंट्स देखे जाते हैं। पेशेंट्स के और मेरा खुद का अपना प्राइवेट हॉस्पिटल भी है, nursing home, Bhatia nursing home, MP nursing home, जहाँ मैं हर वक्त सुबह के वक्त वहाँ ओपीडी देखता हूँ, सुबह दस से दो बजे तक। और मैं यही कहना चाहूँगा, आँखें बहुत अनमोल चीज़ है, लोगों को अपना आँखों का ध्यान देना चाहिए। अगर हल्की सी भी प्रॉब्लम रहे तो लोग इधर भागते हैं, मेडिकल से अपना ड्रॉप्स ले लेते हैं। बट मैं यही कहूँगा कि बिना नेत्र रोग विशेषज्ञ के सलाह के बिना बिना आँख के डॉक्टर के सलाह के बिना कोई भी ड्रॉप्स अगर आप डालेंगे तो उसके भी कई साइड इफ़ेक्ट्स रहते हैं। ऐसा नहीं कि हर ड्रॉप सेम रहता है, हर दवाइयाँ भी अलग अलग तरीके से रहते हैं। और आजकल जैसे बच्चे ऑनलाइन क्लासेस ज़्यादा चल रही है, मोबाइल कंप्यूटर्स ज़्यादा देखते हैं, तो उनके लिए मैं यही सलाह दूँगा कि आज उसके बिना तो गुजारा नहीं है, बट कुछ आई के एक्सरसाइजेज होती हैं वो फॉलो करिए। आंखों को थोड़ा बंद चालू ज़्यादा, ब्लिंकिंग ज़्यादा किया करिए। थोड़ा बहुत बच्चों को सनलाइट्स में भी खेलना चाहिए, at least half an hour to one hour. बहुत सारी स्टडीज़ हुई हैं कि अगर आप सनलाइट्स के अंदर एक घंटा रहेंगे दिन भर में तो बच्चों का जो नंबर है अगर लगा भी है तो वो ज़्यादा बढ़ेगा नहीं, और हो सकता है कि बच्चों को लगे ही मत। अच्छा विटामिन ए रिच सोर्सेज खाना खाइए, जैसे अभी अच्छा गाजर का सीज़न चल रहा है तो गाजर ज़रूर खाइए, पालक की सब्जी हो सकता है विटामिन ए, ये सब अच्छा फल फ्रूट्स में ज़्यादा ध्यान दीजिए। आजकल लोग जंक फूड्स के पीछे भाग रहे हैं, वो भी ज़रूरी है, मैं ये नहीं बोल रहा कि मत खाइए, बट फ्रिक्वेंटली मत रखिए। फ्रिक्वेंटली अपना फल फ्रूट्स ड्रिंक, पानी ज़्यादा पीजिए। पानी जो है अगर आप डिहाइड्रेशन रहेंगे तो वो आपको सर दर्द, हेडेक, ड्राइनेस, आंखों में ड्राइनेस, ये सब भी हो जाता है। तो यही कहना चाहूँगा, आंखें अनमोल हैं, आंखों का विशेष ध्यान रखिए, आंखें सुंदर तो सब सुंदर, यही कहना चाहूँ।
सर, मोतियाबिंद के प्रथम चरण की शुरुआत कैसे होती है और इसके लक्षण क्या है?
मोतियाबिंद का शुरुआत आजकल ऐसा है कि हमको धुंधला दिखाई देने लग जाता है, दूर का, दूर की चीज़ें जो रहती है इंसान को धुंधला दिखाई देने लग जाती है। कई बार ऐसा होता है कि बंदे को अंधेरे में अच्छा लगता है इंसान को, बट उजाले में जाएंगे, फोटोफोबिया बोलते हैं जिसको, सनलाइट्स में, तो उनको आंख में एकदम अचानक से धुंधलापन आ जाता है। गाड़ी चला रहे हैं, सामने से लाइट आ रही है तो बंदे को कुछ फोकस नहीं हो पाता है। तो ये सब लक्षण है, कम दिखना, और जिसमें मोतियाबिंद की शुरुआत होती है, पेशेंट जिसको शुगर है, उनको आजकल कम उम्र में भी हो जाते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको साठ सत्तर साल के ऊपर है तभी मोतियाबिंद होगा। कई बार आजकल हमारे पास पेशेंट्स आते हैं तीस पैंतीस साल में भी मोतियाबिंद, कई मेडिसिन अपने आप खाए होते हैं। तो ये हर दवाई ऐसा नहीं कि आपको इफेक्ट करेगा, कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट्स होते ही हैं। तो शुगर को कंट्रोल में रखिए, शुगर की वजह से रेटिना में भी प्रॉब्लम आ सकती है, डायबिटिक रेटिनोपैथी, हाइपरटेंसिव रेटिनोपैथी। यही कहना चाहूँगा, अपना ध्यान रखिए, योगा करिए।
बहरहाल समय रहते आंखों की जांच और उपचार से मोतियाबिंद की चपेट में आने से बचा जा सकता है। वहीं अस्पताल के चेयरमैन संजय तिवारी ने बताया कि मोतियाबिंद का ऑपरेशन किफ़ायती दरों में कर कर अस्पताल ने मानव सेवा ही माधव सेवा को मूल मंत्र माना है। मरीजों की आंखों को स्वस्थ रखने अपने अभियान को निरंतर जारी रखे जाने की जानकारी उन्होंने दी है। ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए संजय दुबे।